Hey guys welcome back to another video of our channel. तो आज के लेक्चर में एग्जांपल्स देखेंगे de moivre's theorem का। यहाँ पर लिखा हुआ है applications of De Moivre's theorem, जो कि प्रैक्टिकल होता है, जिसका एग्जांपल हमको दिया हुआ है, जिसको हमको सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ पर हमको दिया हुआ है cos pi by three plus iota sine pi by three की पावर थ्री। बहुत ही सिंपल और ईजी एग्जाम्पल है। देखिए सबसे पहले हम क्या देख करते हैं, हमने de moivre's theorem जो देखा था उसका स्टेटमेंट का मैथमेटिकल इक्वेशन लिखते, क्या था, cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर एन इक्वल टू हम क्या लिखेंगे, कॉस ये पावर एन अंदर आ जाएगी तो cos n theta plus iota sine n theta, ठीक है। यहाँ पर हमको एन इक्वल टू क्या दिया हुआ है थ्री, सो थ्री क्या आ जाएगा, अंदर आ जाएगा। तो हम सॉल्व करेंगे कॉस, ये थ्री अंदर आ जाएगा तो क्या होगा, three pi by three plus iota sine three pi by three, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए ये थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर भी थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, cos pi plus iota sine pi. अभी हमको सभी वैल्यूज पता होनी चाहिए कि कॉस पाई और साइन पाई कितना होता है। कॉस पाई यानी कि कॉस वन एटी कितना होगा, minus one, plus iota sine pi यानी कि साइन वन एटी कितना होगा, जीरो, ठीक है। सो क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, माइनस वन प्लस जीरो, सो हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस वन, ठीक है। बहुत ही ईजी और सिंपल सा एग्जाम्पल था। तो अभी हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं जिसके अंदर हमको दिया हुआ है वन प्लस रूट थ्री की पावर सिक्स। तो ये जो सम है उसको सॉल्व करने के लिए हमको कॉम्प्लेक्स नंबर का फॉर्मूला आना चाहिए जो कि पोलर फॉर्म का है। वो क्या है, आर, फिर आएगा cos theta plus iota sine theta और उसकी पावर क्या आएगी, एन, ठीक है। तो यहाँ पर हमको थीटा फाइंड करना है और आर फाइंड करना है। तो यहाँ पर हम आर इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, आर इक्वल टू हमारे पास फॉर्मूला है under root x square plus y square. फिर थीटा फाइंड करने के लिए क्या लेंगे हम, tan inverse y by x. तो ये दोनों जो है फॉर्मूला है। सो हम आर इक्वल टू क्या लिखेंगे, हमारे पास एक्स और वाई की वैल्यू कितनी है, ये है एक्स, और आयोडा के पास जो टर्म होता है वो क्या होगा, वाई। तो हम क्या लिखेंगे, अंडर रूट एक्स कितना है वन, तो एक्स स्क्वायर वन का स्क्वायर होगा वन, और वाई कितना है हमारे पास रूट थ्री, उसका स्क्वायर होगा थ्री। तो हमारे पास अंडर रूट क्या रहेगा फोर, और अंडर रूट फोर यानी कि रहेगा टू। सो हमको आर इक्वल टू क्या मिला, टू मिला। और अभी हम थीटा फाइंड करते हैं। सो थीटा इक्वल टू क्या होगा, tan inverse y by x, y कितना है हमारे पास रूट थ्री बाई एक्स कितना है one. So theta equal to tan root three by one कब होता है, so theta equal to pi by three होता है तब। तो थीटा हमारे को क्या मिला, पाई बाय थ्री। सो अभी हम इस इक्वेशन के अंदर आर और थीटा की वैल्यूज पुट करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, देखिए आर कितना है हमारे पास टू, फिर कॉस थीटा कितना है pi by three, cos pi by three plus iota sine theta pi by three, ठीक है। और उसकी पावर हमको यहाँ पर ऑलरेडी गिवन है कितनी है सिक्स, तो यहाँ पर हम लिखेंगे उसकी पावर सिक्स। तो अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखिए हम टू को सिक्स पावर अलग देते हैं और ये cos pi by three plus iota sine pi by three है उसको हम पावर अलग देते हैं, तो टू की पावर होगी सिक्स। फिर यहाँ पर हम लिखेंगे cos pi by three plus iota sine pi by three उसकी पावर सिक्स। हमने अभी इसके पहले जो एग्जाम्पल स्टडी किया उसके अंदर हमने देखा था जो पावर होती है वो क्या आ जाएगी, अंदर आ जाएगी। तो क्या होगा, ये टू की पावर सिक्स वैसे का वैसा, और यहाँ पर क्या होगा कॉस, ये सिक्स अंदर आ जाएगा, तो क्या होगा six pi by three plus iota sine six pi by three, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये टू की पावर सिक्स वैसे का वैसा रखते हैं, यहाँ पर से थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा cos two pi plus iota sine two pi, ठीक है। अभी हमको इसकी भी वैल्यू पता होनी चाहिए, तो क्या होगा टू की पावर सिक्स वैसे का वैसा, कॉस टू पाई कितना होता है one plus iota sine two pi कितना होता है जीरो। अभी हम लिखेंगे टू की पावर सिक्स वैसे का वैसा और अंदर क्या बचेगा यहाँ पर वन, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा टू की पावर सिक्स, जो कि कितनी होती है सिक्सटी फोर। सो हमारे यहाँ पर आंसर कितना है टू की पावर सिक्स, या हम किसे लिख सकते हैं सिक्सटी फोर, ठीक है। सो अभी हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं जिसके अंदर हमको दिया हुआ है evaluate one plus root three iota की power ninety plus one minus root three iota की पावर नाइन्टी। हमने इसके आगे जो एग्जाम्पल स्टडी किया था उसमें ऐसा एक ही टर्म था, अभी ऐसा दो टर्म है, उन दोनों का क्या है एडिशन है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या फाइंड करेंगे, आर फाइंड करेंगे। आर इक्वल टू क्या होगा under root x square plus y square. हम दोनों के लिए आर और थीटा फाइंड करेंगे। सो यहाँ पर क्या होगा वन और रूट थ्री, वो भी क्या मिलेगा टू, और इसके लिए भी आर हमको कितना मिलेगा टू मिलेगा, ठीक है। अभी हम फाइंड करते हैं थीटा, थीटा इक्वल टू क्या होगा tan inverse y by x. तो वाई हमारे पास यहाँ पर क्या है रूट थ्री, सो आएगा tan inverse root three by one. So theta हमारे पास कितना आएगा पाई बाय थ्री, ठीक है। और यहाँ पर हम थीटा फाइंड करते हैं तो क्या होगा टेन इनवर्स, यहाँ पर हमारे पास वाई कितना है minus three, minus root three by one. So theta हमारे कितना आएगा पाई बाय थ्री आएगा, लेकिन कैसा आएगा माइनस पाई बाय थ्री, ठीक है। अभी हम इसका फॉर्मूला रखते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे z इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा r cos theta plus iota sine theta. हमको उसकी पावर कितनी दी हुई है यहाँ पर 90 दी हुई है, तो उसकी पावर हम लिखेंगे 90 प्लस यहाँ पर हम क्या लिखेंगे r cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर भी हम कितने लिखेंगे 90 लिखेंगे। यहाँ पर माइनस लिखा हुआ है तो हम यहाँ पर माइनस नहीं लिखेंगे, यहाँ पर हम प्लस ही लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमको आर और थीटा की वैल्यूज पुट करनी है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आगे क्या लिखेंगे z इक्वल टू आर कितना है हमारे पास two, so two into cos, यहाँ पर हमको थीटा कितना मिला pi by three, cos pi by three plus iota sine pi by three, उसकी पावर हमारे पास कितनी है नाइन्टी, ये प्लस वैसे का वैसा। फिर क्या आएगा आर, यहाँ पर भी हमको टू मिला था, क्या आएगा कॉस, यहाँ पर जो थीटा है वो कितना है माइनस पाई बाय थ्री है, तो पर हम क्या लिखेंगे cos minus pi by three plus iota sine minus pi by three, उसकी पावर कितनी है नाइन्टी।
तो यहाँ पर z इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा, हमको टू की पावर नाइन्टी अलग देते हैं तो टू की पावर नाइन्टी और अभी नाइन्टी इसके अंदर मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो क्या होगा, cos ninety pi by three plus iota sine ninety pi by three, ठीक है। तो प्लस यहाँ पर क्या आएगा, हम यहाँ पर भी टू की पावर नाइन्टी अलग देते हैं, सो टू की पावर नाइन्टी और यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos minus pi by three है तो कॉस कॉस जो है वो माइनस को अपने अंदर ले लेगा और साइन का माइनस जो है वो यहाँ पर आगे आ जाएगा। तो क्या होगा, कॉस यहाँ पर माइनस कॉस अंदर ले लेगा और नाइन्टी आगे आ जाएगा, तो नाइन्टी पाई बाय थ्री और यहाँ पर ये माइनस जो है वो आगे आ जाएगा, तो क्या होगा, minus iota sine ninety pi by three, ठीक है। तो अभी हम इसको सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर टू की पावर नाइन्टी और टू की पावर नाइन्टी हम उसको क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। सो जेड इक्वल टू हमारे पास क्या आ जाएगा, टू की पावर नाइन्टी कॉमन लेंगे और यहाँ पर क्या आ जाएगा, cos ninety pi by three plus iota sine ninety pi by three, अभी इन दोनों का एडिशन होगा, plus cos ninety pi by three और minus iota sine ninety pi by three. So यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर iota sine ninety pi by three वो प्लस और minus iota sine ninety pi by three, तो वो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, z इक्वल्स टू टू की पावर नाइन्टी इंटू यहाँ पर क्या बचेगा, cos ninety pi by three plus cos ninety pi by three, तो क्या बचेगा, two time cos ninety pi by three. So अभी यहाँ पर हमको हमारे पास क्या बचेगा, z इक्वल्स टू टू की पावर नाइन्टी और यहाँ पर टू वैसे का वैसा, और क्या होगा यहाँ पर थर्टी पाई होगा, थर्टी, सो क्या होगा कॉस थर्टी पाई, ठीक है। अभी हमको पता है कॉस जो होता है कॉस टू पाई, फिर cos four pi, cos six pi, वैसे कॉस थर्टी पाई, वो क्या होता है उसकी वैल्यू वन होती है, ठीक है। सो यहाँ पर हमारे पास क्या है, two into cos thirty pi, हमको पता है हमने देखा two pi four pi six pi वैसे थर्टी पाई वो कितना होता है, वन होता है। यहाँ पर z इक्वल टू क्या होगा, टू की पावर नाइन्टी, यहाँ पर टू वैसे का वैसा और कॉस थर्टी पाई क्या होगा वन, तो क्या होगा इक्वल टू टू की power ninety into two into one क्या होगा टू। तो यहाँ पर हमको पता है टू इंटू टू दोनों का नीचे सेम है तो पावर का क्या होगा एडिशन होगा, तो टू की नाइन्टी और यहाँ पर टू की कितनी पावर वन होगी। सो जेड इक्वल टू हमको क्या मिलेगा, टू की power ninety plus one, so z equal to हमको क्या मिलेगा आंसर, टू की पावर नाइन्टी वन। सो ये क्या आ गया, टू की पावर नाइन्टी वन हमारा आंसर आ गया, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें लिया हुआ है z equal to one minus iota और हमको फाइंड करना है z की पावर टेन। तो सबसे पहले हम z की पावर टेन लेंगे, सो इक्वल टू क्या होगा, यहाँ पर वन माइनस आयोडा है उसकी पावर भी टेन आ जाएगी, ठीक है। तो अभी यहाँ से हम क्या फाइंड करेंगे, आर फाइंड करेंगे, r equal to under root x square plus y square. तो यहाँ पर हमारे पास एक्स और वाई दोनों कितने वन है, सो वन प्लस वन कितना होगा अंडर रूट टू। अभी हम थीटा फाइंड करते हैं, थीटा इक्वल टू क्या होगा tan inverse y by x, y कितना है हमारे पास माइनस वन बाय वन, तो हमारा थीटा कितना आएगा माइनस पाई बाय फोर, ठीक है। ये कितना होता है थीटा फोर्टी फाइव होता है, जिसको कितना कैसे रखेंगे minus pi by four. So अभी हम हम फॉर्मूला लिखते हैं जेड की पावर टेन इक्वल टू क्या होगा आर, फिर आएगा cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर कितनी है हमारे पास टेन है, फिर हम लिखेंगे पावर टेन। सो जेड की पावर टेन इक्वल टू हम क्या लिखेंगे, आर कितना है हमारे पास रूट टू, तो रूट टू को हम अलग लिखेंगे और उसकी पावर टेन दे देंगे, तो रूट टू की पावर टेन इंटू यहाँ पर क्या होगा कॉस थीटा कितना है हमारे पास minus pi by four, minus pi by four, और ये टेन अंदर आ जाएगा, सो इंटू होगा टेन, ठीक है, प्लस आयोडा साइन, साइन भी टेन अंदर देते थे और माइनस पाई बाय फोर भी देते, तो टेन पाई बाय फोर, और कितना आएगा आगे माइनस आएगा, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं z की पावर टेन, इसके इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं रूट टू की पावर टेन वैसे का वैसा इंटू ये जो कॉस है वो माइनस अपने अंदर ले लेगा, तो क्या होगा cos ten pi by four, और ये जो माइनस है वो आगे आ जाएगा, so minus iota sine ten pi by four, ठीक है। सो अभी हम टेन पाई बाई फोर की वैल्यू लिखते हैं, सो z की पावर टेन इक्वल्स टू ये रूट टू की पावर टेन वैसे का वैसा। अभी हम देखते हैं कि cos ten pi by six कितना होगा, जीरो होगा, माइनस आयोडा वैसे का वैसा, और sine ten pi by four कितना होगा, वन होगा, ठीक है। सो अभी हम यहाँ पर हम लिखते हैं z की पावर टेन इक्वल्स टू ये टू की पावर अंडर रूट टू की पावर टेन वैसे का वैसा, और यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा माइनस आयोडा, ठीक है। तो z की पावर टेन इक्वल्स टू हमारे पास क्या बचेगा माइनस आयोडा और बचेगा रूट टू की पावर टेन, जिसको हम कैसे लिखेंगे, देखिए z की power ten equals to minus iota और क्या बचेगा इंटू रूट टू की पावर टेन, रूट टू की पावर टेन कितना होगा, z की ten equals to root two की पावर टेन होगा थर्टी टू, और यहाँ पर होगा माइनस आयोडा ये वाला, तो z की पावर टेन कितनी होगी, ये माइनस आगे आ जाएगा तो माइनस थर्टी टू आयोडा, ठीक है। ये आ गया हमारा आंसर, z की power ten one minus iota का टेन इक्वल्स टू क्या मिलेगा हमको माइनस थर्टी टू आयोडा, ठीक है। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching guys.